दोस्तों नमस्कार, मैं Onkar Goswami. आज हम वर्ष 2018 में आयोजित सेकंड ग्रेड के सेकंड पेपर हिंदी की बात करने वाले हैं, जो कि 300 अंक का था और यह 1 नवंबर 2018 को आयोजित हुआ था। Rpsc द्वारा Answer key से इसका मिलान किया गया है और अभी चूँकि सेकंड ग्रेड की वैकेंसी आ गई है और जिनका फोकस सेकंड ग्रेड की वैकेंसी पर ही है, उनको पिछले सालों के सेकंड ग्रेड के पेपर के स्तर को ज़रूर देखना चाहिए। इससे उनको पेपर के स्तर, पेपर के दौरान प्रश्न की प्रकृति किस प्रकार की रहती है, किस तरह के प्रश्न आते हैं, कठिनाई स्तर कैसा रहता है इत्यादि सारी जानकारी पेपर का सॉल्यूशन करने से उसे आती है और इससे उसके इस तैयारी में और गति मिलती है। तो आइए तो हम आज सेकंड ग्रेड हिंदी के पेपर के सॉल्यूशन को प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले जो पहला प्रश्न आया है वह है, इनमें से किस वाक्य में विशेषण की उत्तमावस्था प्रयुक्त हुई है? इसका सही उत्तर है विकल्प चार, हमारी कक्षा में वह सबसे होशियार छात्र है। प्रश्न है दूसरा, निम्नांकित में अकर्मक क्रिया है और इसका सही उत्तर है विकल्प तीन, नाचना। अगला प्रश्न है, किस वाक्य में द्विकर्मक क्रिया प्रयुक्त हुई है? और इसका सही उत्तर है पहला, लड़के ने अपने साथी को पुस्तक दी। चौथा प्रश्न है, निम्नांकित में प्रेरणार्थक क्रिया नहीं है। प्रश्न की प्रकृति को ध्यान से सुनना है, नहीं है, और इसका सही उत्तर है भूलना। पांचवा प्रश्न है, निम्नांकित में क्रिया विशेषण नहीं है, इस बात को भी ध्यान रखना है और इसका सही उत्तर है अनगिनत। विकल्प पहला जो है वो इसका सही उत्तर है। छठा प्रश्न है, किस वाक्य में निपात का प्रयोग नहीं हुआ है? ये बात और ध्यान रखनी है आपको और इसका जो सही उत्तर है वह है विकल्प चार, वह पढ़ाई कर रहा है। अगला प्रश्न है, पानी में थोड़ी बर्फ डालकर उसे धीरे धीरे हिलाओ ताकि वह जल्दी ठंडा हो जाए। इस वाक्य में समुच्चय बोधक शब्द है और सही उत्तर है इसका विकल्प तीन, ताकि। आठवां प्रश्न है, निम्नांकित में संकेतार्थक वाक्य है और इसका सही उत्तर है विकल्प दो, यदि वह कहेगा तो मैं भी जाऊंगा। नौवां प्रश्न है, मोहन के दोस्त सोहन ने परीक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त किया। इस वाक्य में उद्देश्य का विस्तार है। तो इसका जो सही उत्तर है वह है मोहन के दोस्त, विकल्प अ। दसवां प्रश्न है, इसमें समास की दृष्टि से कौन सा विकल्प सुमेलित नहीं है? यहाँ पर इस बात को गहराई से ध्यान देना है। कई बार हम प्रश्न को करते समय जल्दबाजी कर लेते हैं और प्रश्न की प्रकृति को समझ नहीं पाते हैं और तीव्र गति से उसका उत्तर अपनी जो आंसर शीट है उसमें कर देते हैं, तो इससे हमें नुकसान होता है। तो हमें प्रश्न की प्रकृति को हमेशा समझना चाहिए और प्रश्न को हमेशा अच्छी तरह से पढ़ना चाहिए। इसका सही उत्तर है विकल्प चार, प्रत्यारोप कर्मधारय समास। अगला प्रश्न है ग्यारहवां, इनमें से किस सामासिक पद का विग्रह सही नहीं है? और उत्तर है उत्तरोत्तर, उत्तर में उत्तर, यह जो सही नहीं है। बारहवां प्रश्न है, इनमें से किस विकल्प में सही संधि नहीं हुई है? आपको यह भी ध्यान देना है कि सही संधि है वो सही नहीं हुई है, उस विकल्प को हमें चुनना है। तो यहाँ पर जो विकल्प पहला है योगी धन ईश, योगेश की यह संधि नहीं है, इसलिए यह उत्तर इसका जो है सही है। तेरहवां प्रश्न है, इनमें से किस विकल्प के सभी शब्दों में अनु उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है? और इसमें पहला जो विकल्प है इसके अंतर्गत अनुपयोगी और अनुदात्त ये शब्द है जो कि इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है चौदहवां, इनमें से किस शब्द में उपसर्ग नहीं है? तो इसमें जो विकल्प दो है उसमें उपसर्ग नहीं है और सही है नकटा। पंद्रहवां प्रश्न है, इनमें से किस शब्द में यह प्रत्यय का प्रयोग नहीं हुआ है? जिसमें यह प्रत्यय का प्रयोग नहीं हुआ है वह शब्द है विकल्प तीन भारतीय, इसमें ई प्रत्यय है। सोलहवां प्रश्न है, इनमें से कौन सा शब्द राक्षस का पर्यायवाची नहीं है? और सही विकल्प है तीन यायावर, शेष राक्षस के पर्यायवाची शब्द है। अगला प्रश्न है सत्रहवां, ऋजु शब्द का पर्यायवाची है, यानी कि तीन नहीं है और एक ही है, और वह है विकल्प एक सीधा। अठारहवां प्रश्न है, सघन का विलोम है। सघन का विलोम विकल्प एक, इसका सही उत्तर है विरल। उन्नीसवां प्रश्न है, किस विकल्प में विलोम युग्म है? यानी शेष तीन में विलोम युग्म नहीं है और एक में विलोम युग्म है, और इसका जो सही उत्तर है वो है चार, सुरति विरति। शेष में विलोम युग्म नहीं है। बीसवां प्रश्न है, इनमें से कौन सा शब्द अनेकार्थक शब्द पंक से संबद्ध नहीं है? और इसका जो उत्तर है पंचक, यह शब्द संबद्ध नहीं है। इक्कीसवां प्रश्न है, इनमें से किस विकल्प में चपल चपला शब्द युग्म का सही अर्थभेद है? यानी कि तीन विकल्प गलत है और एक ही सही है, और वह है विकल्प दो, चंचल बिजली। बाईसवां प्रश्न है, कुल का नाश करने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा, और सही उत्तर है कुलांगार। तेईसवां प्रश्न है, निम्नांकित में अशुद्ध शब्द है, और इसमें तीन शब्द तो सही है, विकल्प एक दो तीन सही है, और चौथा जो विकल्प है मल्लयुद्ध, यह अशुद्ध है। चौबीसवां प्रश्न है, इनमें से किस विकल्प में सभी शब्द शुद्ध है? यानी कि तीन विकल्प ऐसे हैं जिनमें सभी दोनों शब्द शुद्ध नहीं है, और एक ऐसा विकल्प है जिसमें दोनों ही शब्द शुद्ध है, और वह है विकल्प तीन, हितैषी प्रशस्त। पच्चीसवां प्रश्न है, निम्नांकित में शुद्ध शब्द है, और इसका जो सही विकल्प है वह है दो, तंदुरुस्त। छब्बीसवां प्रश्न है, निम्नांकित में अशुद्ध वाक्य है, यानी कि तीन वाक्य सही है और एक वाक्य अशुद्ध है, और वह है विकल्प एक, नौजवान युवकों को आगे आना चाहिए। यह वाक्य है वह गलत निर्माण किया गया है। सत्ताईसवां प्रश्न है, इनमें से अशुद्ध वाक्य है, तीन सही है और ये पहला विकल्प है, भ्रमर पुष्पों के परागों को चूसता है, यह वाक्य अशुद्ध है। अट्ठाईसवां प्रश्न है, अत्यधिक गुस्सा आना के लिए सही मुहावरा है। इसके लिए सही मुहावरा है खून खौलना।
उनतीस से लेकर के बत्तीस तक जो प्रश्न है वह इस पद्यांश से संबंधित है, यानी कि इसको पढ़ करके उसके उत्तर देने हैं। पहला प्रश्न है, अराती शब्द का अर्थ है, और इसका अर्थ है विकल्प तीन, शत्रु। तीसवां प्रश्न है, उक्त पद्यावतरण का केंद्रीय भाव है या क्या है, और वह है सोचने विचारने की स्वतंत्रता। इकतीसवां प्रश्न है, दासता का प्रचारक कौन है, और इसका सही उत्तर है विकास की संभावनाएं संभावनाएं नकारने वाला। बत्तीसवां प्रश्न है, स्वतंत्रता की उपमा किससे दी गई है, और वह सही उत्तर है मणि। तैंतीसवां प्रश्न है, इनमें से कौन सी भाषा भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में सम्मिलित नहीं है, और इसका जो विकल्प चार है भोजपुरी, वह सही उत्तर है। शेष आठवीं अनुसूची में सम्मिलित है, जबकि भोजपुरी सम्मिलित नहीं है। चौंतीसवां प्रश्न है, अभ्यर्थना पाठ के अनुसार भामाशाह अलंकरण किसके द्वारा किया जाता है, और सही उत्तर इसका है महाराणा मेवाड़ फाउंडेशन द्वारा। हालांकि इस बार के जो पाठ्यक्रम में ये प्रश्न आपको नहीं मिलेंगे, क्योंकि इस बार पाठ्यक्रम बदल चुका है और एनसीईआरटी की पुस्तकें लागू हो गई हैं, तो उनमें से आपको सवाल पूछे जाएंगे। पैंतीसवां प्रश्न है, भोला राम का जीव कहानी का व्यंग्य विषय क्या है, और इसका सही उत्तर है शासकीय लाल फीताशाही, घूसखोरी और क्रूरता। छत्तीसवां प्रश्न है, युवाओं से निबंध किस शैली में लिखा गया है, तो उसकी शैली है संबोधन शैली। सैंतीसवां प्रश्न है, तरुवर फल नहीं खात है, सरवर पियहि न पान, कही रहीम पर काज हित, संपत्ति संचहि सुजान। इस दोहे में निहित भाव है, तो सही विकल्प है चार, परोपकार। अड़तीसवां प्रश्न है, माखनलाल चतुर्वेदी की साहित्य अकादमी पुरस्कार से पुरस्कृत रचना है। इसका सही उत्तर है विकल्प दो, हिम तरंगिनी। हिम किरीटनी भी इनकी रचना है, तो इन दोनों में कंफ्यूजन हो सकता है, तो इसका जो सही उत्तर है वह है हिम तरंगिनी। उनतालीसवां प्रश्न है, दीपदान एकांकी का केंद्रीय भाव है, सॉरी केंद्रीय पात्र है, तो सही उत्तर है विकल्प एक, पन्ना।
चालीसवां प्रश्न है, पूजन काव्यांश श्याम नारायण पांडे की किस रचना से उद्धृत है? और सही उत्तर है हल्दी घाटी। इकतालीसवां प्रश्न है, राजिया रा सोरठा में राजिया शब्द किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? तो इसका सही उत्तर है कवि के सेवक के लिए। बयालीसवां प्रश्न है, और आज ऊपर ही ऊपर तन गए हैं तुम्हारे तंबू, और आज छमका रही है पावस रानी बूंदा बूंदियों की अपनी पायल। इस काव्यांश में तंबू शब्द किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? तो यह जो तंबू शब्द है वह बादलों के लिए प्रयुक्त हुआ है। तैंतालीसवां प्रश्न है, एक अद्भुत अपूर्व स्वप्न निबंध में किस विषय का वर्णन किया गया है? तो इसकी वर्ण्य, इसका वर्ण्य विषय है नाम और यश की लालसा का। चवालीसवां प्रश्न है, ईदगाह कहानी का केंद्रीय पात्र है हामिद। पात्रों के बारे में पहले एक दीपदान एकांकी का पात्र पूछा गया। आपको पढ़ते समय भी जो कहानियां इत्यादि है, पात्र जो आ रहे हैं पाठों में, उनके बारे में जानकारी रखनी है। पैंतालीसवां प्रश्न है, लोक संत दादू दयाल पाठ के अनुसार दादू दयाल ने किस संप्रदाय की स्थापना की? तो सही उत्तर है पर ब्रह्म संप्रदाय की उन्होंने स्थापना की। छियालीसवां प्रश्न है, पृथ्वीराज की आंखें एकांकी के संबंध में इनमें से कौन सा कथन असत्य है? इस बात को ध्यान रखना है। यह घटना प्रधान एकांकी है, यह जो इसका सही उत्तर है, यह बात गलत है, शेष सारी बातें सही है। सैतालीसवां प्रश्न है, विष पिया अमृत दिया निबंध किस चरित्र नायक के व्यक्तित्व एवं कृतित्व को उद्घाटित करता है? और इसका सही उत्तर है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। अड़तालीसवां प्रश्न है, द्रुत झरो जगत के जीर्ण पत्र काव्य पंक्ति में जीर्ण पत्र से क्या अभिप्राय है? और इसका जो सही उत्तर है सड़ी गली परंपराएं। उनचासवां प्रश्न है, मीरा काव्य से संबंधित कौन सा कथन सही नहीं है? और शेष तीन सही है और यह जो कथन सही नहीं है, इसमें संयोग श्रृंगार का विशद वर्णन है, यह बात सही नहीं है। पचासवां प्रश्न है, कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाई, उही खाए बोराई जग इही पाए बोराई। उक्त दोहे का अभिप्रेत अर्थ है। तो इसका जो अर्थ है वह है धन दौलत पाने मात्र से आदमी बावला हो जाता है।
इक्यावन इक्यावनवा प्रश्न है, बाबजी चतुर सिंह जी का संबंध किस राज परिवार से है? और सही उत्तर है मेवाड़ से इनका संबंध है। बावनवा प्रश्न है, सुमित्रा नंदन पंत ने संध्या की तुलना किससे की है? और सही उत्तर है सुंदर नारी से की है। तिरपनवा प्रश्न है, पुरस्कार कहानी की नायिका ने पुरस्कार स्वरूप राजा से क्या मांगा? और सही उत्तर है प्राणदंड मांगा। चौवनवा प्रश्न है, बड़े घर की बेटी कहानी में परिवार विघटन को बचाने वाला है कौन? सही उत्तर है आनंदी। और पचपनवा प्रश्न है, एटम बम कहानी के रचनाकार है। तो सारी कहानियों, सारे पाठों के जो रचनाकार है उनके नाम आपको याद होने चाहिए। तो एटम बम कहानी अमृतलाल नागर की है। धरती धोरारी कविता में राजस्थान में राजस्थान की धरती की तुलना किससे की गई है? तो सही उत्तर है स्वर्ग से की गई है। सत्तावनवा प्रश्न है, दुष्यंत कुमार के गजल संग्रह का नाम क्या है? तो साये में धूप इनकी गजल संग्रह का नाम है। अट्ठावनवा प्रश्न है, ताही अहिर की छोहरियां छछिया भर छाछ पे नाच नचावे, अर्थात कृष्ण गोपियों के इशारे पर नाचते हैं, इसका कारण है। और इसका सही उत्तर है विकल्प चार, गोपियों का निश्चल प्रेम। उनसठवां प्रश्न है, अग्नि की उड़ान किस गद्य विधा की रचना है? पूर्व राष्ट्रपति द्वारा लिखित गई है, उनकी आत्मकथा है। साठवां प्रश्न है, हार की जीत किस प्रकार की कहानी है? सही उत्तर है आदर्शोन्मुख यथार्थवादी कहानी है। इकसठवां प्रश्न है, मित्रता पाठ के आधार पर बताइए कि व्यक्ति जीवन में मित्रता की धुन कब सवार होती है? सही उत्तर है छात्रावस्था में। बासठवां प्रश्न है, निर्वासित कहानी के रचयिता है। इसका सही उत्तर है सूर्यबाला। रचनाकारों के नाम काफी, एक दो प्रश्न, एक प्रश्न और भी आया है पहले, तो आपको वो सारे रचनाकारों के नाम भी याद होने चाहिए, जितने भी पाठ हमारे कोर्स में है कक्षा नौ से बारह तक के। तिरसठवां प्रश्न है, भोर का तारा एकांकी का कथानक किसके शासन से संबंधित है? सही उत्तर है स्कंदगुप्त। चौसठवां प्रश्न है, जनवरी 1941 में सुभाष चंद्र बोस किस छद्मवेश में देश छोड़कर अफगानिस्तान के रास्ते बर्लिन पहुंचे? और इसका जो सही उत्तर है विकल्प दो, मौलवी। पैंसठवां प्रश्न है, पेशोला की प्रतिध्वनि में वर्णित झील किस शहर में है? उदयपुर में पिछोला की झील। छियासठवां प्रश्न है, तीस कोटि संतान नग्न तन अर्ध क्षुधित शोषित निरस्त्रजन, यह पंक्ति किस कविता से ली गई है? तो सही उत्तर है भारत माता पंत जी की कविता से ली गई है। सड़सठवां प्रश्न है, पंतकृत भारत माता कविता में भारत भूमि के लिए इनमें से कौन सा विशेषण प्रयुक्त नहीं हुआ है? तो तीन विशेषण प्रयुक्त हुए हैं, ग्रामवासिनी, शरदेंदु हासिनी, गीता प्रकाशिनी, जबकि विकल्प विकल्प एक सतत विलासिनी यह प्रयुक्त नहीं हुआ है। अड़सठवां प्रश्न है, किरण धेनुए कविता के अनुसार किरण रूपी गायों का समूह क्या चरता है? अंधकार। उनहत्तरवां प्रश्न है, बाबू गुलाब राय के अनुसार भारतीय संस्कृति का अंग नहीं है। और उत्तर है इसका भौतिकवादी विचारधारा। शेष सारे अंग है, जबकि यह भौतिकवादी विचारधारा भारतीय संस्कृति का अंग नहीं है। सत्तरवां प्रश्न है, द्विवेदी जी ने शिरीष पुष्प के माध्यम से किस दार्शनिक सत्य को अभिव्यक्त किया है? तो सही उत्तर इसका है संसार की परिवर्तनशीलता। इकहत्तरवां प्रश्न है, श्रीधर पराड़कर के अनुसार भारत के महाशक्ति बनने के मार्ग में सबसे बड़ी बाधा क्या है? और उत्तर है दृढ़ इच्छा शक्ति का अभाव। गाय करुणा की कविता है, गौरा पाठ के अनुसार यह कथन किसका है? महात्मा गांधी जी का है। तिहत्तरवां प्रश्न है, मानस का हंस नामक उपन्यास किसके जीवन पर आधारित है? गोस्वामी तुलसीदास के जीवन पर आधारित अमृतलाल नागर का उपन्यास है। चौहत्तरवां प्रश्न है, इंद्र जिम जम्ब पर बाड़व ज्यो अम्ब पर काव्य पंक्ति की रचनाकार कौन है? प्रसिद्ध है यह पंक्ति, भूषण इसके रचनाकार है। पचहत्तरवां प्रश्न है, आत्म परिचय कविता के माध्यम से कवि क्या संदेश देना चाहता है? तो कवि का संदेश है सुख दुख दोनों में मस्त रहना चाहिए। छिहत्तरवां प्रश्न है, मेरा नया बचपन कविता की रचना किसने की है? सुभद्रा कुमारी चौहान ने।
सतहत्तरवां प्रश्न है, जैनेन्द्र कृत बाजार दर्शन में किस बात पर बल दिया गया है? और इसका सही उत्तर है आवश्यकता अनुसार ही वस्तुएं खरीदनी चाहिए। अठहत्तरवां प्रश्न है, शिष्टाचार सभ्यता व तहजीब के नाम पर फैल रहे आडंबर, खोखलेपन और दिखावटीपन को व्यक्त करने वाली रचना इनमें से कौन सी है? तो यह जो रचना है तौलिए एकांकी है, इसका सही उत्तर है। उनासीवां प्रश्न है, लक्षणा शब्द शक्ति के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो विकल्प एक, दो और चार ये तो सही उत्तर लक्षणा शब्द शक्ति के संबंध में सही कथन है, जबकि विकल्प तीन है वह लक्षणा के संबंध में सही नहीं है। तो इसका सही उत्तर विकल्प तीन है। इस अन्य अर्थ या लक्ष्यार्थ का वाच्यार्थ से कोई संबंध नहीं होता, यह गलत है या लक्षणा शब्द शक्ति के संबंध में यह कथन सही नहीं है। अगला प्रश्न है, इनमें से किस आचार्य ने रीति को गुण आधारित माना है? सही उत्तर है वामन। प्रश्न इक्यासवीं इक्यासीवां है, इनमें से कौन सा कथन असत्य है? यानी कि तीन कथन सही है और विकल्प दो है वह असत्य है। माधुर्य गुण में ट ठ ड ढ से बने शब्दों का प्रयोग अधिक होता है, तो उसमें नहीं होता है। <clears throat> विकल्प दो इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, राजन देहु तुरंग मोही अथवा देहु मतंग, इस पंक्ति में कौन सा काव्य दोष है? तो इसमें दुष्क्रमत्व काव्य दोष है। अगला प्रश्न है, पागल सी प्रभु के साथ सभा चिल्लाई, सौ बार धन्य वह एक लाल की माई, इस काव्य पंक्ति में उपमेय है। तो इसमें जो विकल्प तीन सभा है उपमेय है। अगला प्रश्न है चौरासी, सून भीति पर चित्र रंग नहीं, तनु बिनु लिखा चितेरे, उक्त काव्य पंक्ति में इनमें से कौन सा अलंकार है? तो इसका विकल्प दो है विभावना। सही उत्तर है विभावना अलंकार इसमें प्रयुक्त हुआ है। अगला प्रश्न है, इनमें से किस विकल्प में अलंकार और तत्संबंधी उदाहरण सुमेलित नहीं है? अलंकार और उसका उदाहरण है सुमेलित नहीं है, उस उसकी पहचान हमें करनी है। तो इसका जो विकल्प तीन है सही है, भ्रांतिमान का यह उदाहरण नहीं है। अगला प्रश्न है, सोरठा छंद के विषय में इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? सोरठा छंद के बारे में नीचे वाली तीनों बातें सही है, जबकि पहली बात वह सही नहीं है।
अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा कार्य व्यापार कायिक अनुभव का द्योतक है? और विकल्प चौथा है वह सही उत्तर है कटाक्षपात। कटाक्षपात। अगला प्रश्न है, देखी सुदामा की दीन दशा, करुणा करके करुणा निधि रोए, पानी परात को हाथ छुयो नहीं, नैनन के जल सो पग धोए। प्रस्तुत काव्यांश में उद्दीपन विभाव है। इसमें उद्दीपन विभाव है दीन दशा। अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य के इतिहास से संबंधित है। आदिकाल के नामकरण से संबंधित कौन सा विकल्प सही नहीं है? तो विकल्प चौथा है विश्वनाथ प्रसाद मिश्र, इन्होंने संधि काल नहीं कहा है आदिकाल को। शेष तीनों ही सही है। ग्रियर्सन ने चारण काल कहा, राहुल सांकृत्यायन ने सिद्ध सामंत काल कहा और हजारी प्रसाद द्विवेदी ने आदिकाल कहा। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी रचना वीर गाथात्मक है? तो कीर्तिलता वीर गाथात्मक रचना है, शेष तीनों रचनाएं वीर गाथात्मक नहीं है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी रचना आदिकाल के जैन साहित्य में सम्मिलित नहीं है? तो विकल्प एक वर्ण रत्नाकर जैन साहित्य में सम्मिलित नहीं है, शेष तीनों ही जैन साहित्य में सम्मिलित है। प्रश्न बानवे, निर्गुण संत काव्य के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? हमें प्रश्नों की प्रकृति को हर बार समझना है, अच्छी तरह से पढ़ना है और इसका जो उत्तर है चौथा वह सही है, शेष तीनों ही निर्गुण संत काव्य के संदर्भ में सही है और यह सही नहीं है। संतों ने साधना में शास्त्रीय ज्ञान को अनिवार्य माना है, यह बात सही नहीं है। अगला प्रश्न है, इनमें से किस विकल्प में कृति और कृतिकार सुमेलित नहीं है? तो पहला जो विकल्प है कबीर परिचय रैदास की नहीं है, यह इसका उत्तर है। अगला प्रश्न है, कवि कुल कंठाभरण की रचनाकार है। तो कवि कुल कंठाभरण के रचनाकार दुल्ह है। भारतेंदु द्वारा संपादित पत्रिका कवि वचन सुधा किस वर्ष में आरंभ हुई? अठारह सौ अड़सठ में आरंभ हुई। अगला प्रश्न है छियानवे, इनमें से रचनाकार और रचना की दृष्टि से कौन सा विकल्प सुमेलित नहीं है? तो चौथा विकल्प सुमेलित नहीं है, शेष तीनों ही विकल्प सुमेलित हैं।
अगला प्रश्न है, रचनाकार और रचना से संबंधित कौन सा विकल्प सही नहीं है? तो विकल्प चौथा है वह सही नहीं है, शेष तीनों ही सही है। कितने पाकिस्तान अमरकांत की नहीं है। अठानवे प्रश्न है, कहानी और कहानीकार से संबंधित कौन सा विकल्प सम्मिलित नहीं है? तो इसका जो विकल्प दो है, खोई हुई दिशाएं, ये मोहन राकेश का की कहानी नहीं है। अगला प्रश्न है, इनमें से किस रचना को 2017 ईस्वी का भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो सही उत्तर इसका है जिंदगी नामा। ज्ञानपीठ पुरस्कार कृष्णा सोबती को दिया गया था। तो यह जो रचना है जिंदगी नामा कृष्णा सोबती की है, इस लिहाज से इस प्रश्न का उत्तर है वो जिंदगी नामा सही बैठता है। अगला प्रश्न है, 1800 ईस्वी में कलकत्ता में स्थापित फोर्ट विलियम कॉलेज के हिंदुस्तानी विभागाध्यक्ष नियुक्त हुए थे, गिलक्राइस्ट नियुक्त हुए थे। इनमें से किस विकल्प की सभी बोलियां पश्चिमी हिंदी की हैं? तो ब्रज भाषा और खड़ी बोली पश्चिमी हिंदी की है। अगला प्रश्न है, जॉर्ज ग्रियर्सन ने खड़ी बोली का उल्लेख किस नाम से किया है? तो वर्नाक्यूलर हिंदुस्तानी नाम से किया है। इनमें से कौन सी बोली पूर्वी हिंदी के अंतर्गत परिगणित है? पूर्वी हिंदी में कौन सी आती है? तो वह है बघेली। अगला प्रश्न है, सगुन ही अगुण ही नहीं कछु भेदा, गावही मुनि पुराण बुद्ध वेदा। बालकांड रामचरितमानस में यह कथन किसका है? तो ये जो कथन है वह शिव भगवान का है, शिव जी का है। अगला प्रश्न है, पूर्ण ब्रह्म सकल अविनाशी ताके तुम हो ज्ञाता, रेख न रूप जाति कुल नाही जाके नहीं पितु माता। ये पंक्तियां किसने किससे कही है? तो ये पंक्तियां कृष्ण ने उद्धव से कही है। अगला प्रश्न है, गिरधर मारो सांचो प्रीतम देखत रूप लुभाऊं, इस पंक्ति में किस भाव की भक्ति व्यक्त हुई है? यहाँ पर माधुर्य भाव की भक्ति व्यक्त हुई है। अगला प्रश्न है, अजो तरयो ना ही रह्यो श्रुति सेवक एक रंग, नाक बास बेसरी लह्यो बसी मुकुतन के संग। उक्त दोहे में कवि का अभिप्रेत अर्थ है। तो इसका अर्थ है सत्संग का महत्व बताना।
अगला प्रश्न है, बीकम वीकम वर्षा बीतियां गुण चौ चंद गुण गुणीस, विषहर तिथि गुरु जेठ बदी समय पलटी शीस। वीर सतसई के उक्त छंद में किस ऐतिहासिक घटना की ओर संकेत किया गया है? तो यह जो घटना है विक्रम संवत 1914 की सैनिक क्रांति के संदर्भ में की ओर संकेत किया गया है। अगला प्रश्न है, खींच कर उच्छ्वास बोले सिर्फ वे, पार्थ मैं जाता पितामह पास हूँ। कुरुक्षेत्र में उल्लिखित यह कथन किसका है? युधिष्ठिर का है। अगला प्रश्न है, कामायनी के संबंध में इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? ध्यान रखना है, नहीं पूछ रहा है, यानी कि तीन कथन सही सही है और चौथा जो विकल्प तीसरा है यह सही नहीं है। अगला प्रश्न है, कृत कृत्य हुआ मैं तात पधारे आप असाध्य वीणा में, यह कथन किसका है? तो यह कथन राजा का है। अगला प्रश्न है, आचार्य शुक्ल ने उत्साह नामक निबंध में सच्चा उत्साही किसे माना है? तो सही उत्तर है कर्म सौंदर्य के उपासक को। एक सौ तेरहवां प्रश्न है, लहरों के राजहंस के विषय में इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? यानी कि तीन कथन सही है, पहला, दूसरा और तीसरा तीनों ही कथन सही है, जबकि चौथा विकल्प अंकों को दृश्यों में विभाजित किया गया है, यह कथन सही नहीं है लहरों के राजहंस के संबंध में। अगला प्रश्न है, तू तू करता तू भया मुझ में रही न हूँ, वारी फेरी वली गई जित देखूं तित तू। उक्त साखी के अनुसार आराध्य का नाम जाप करने से भक्त पर इनमें से क्या प्रभाव पड़ा? तो भक्त पर प्रभाव पड़ा है अहम भाव का तिरोभाव। अगला प्रश्न है, जहां लक्ष्मी कैद है कहानी के आधार पर बताइए कि इनमें से कौन सा कथन लक्ष्मी का नहीं है। तो पहला जो विकल्प है, मेरा किसी काम में मन नहीं लगता, यह कथन लक्ष्मी का नहीं है। शेष तीनों ही कथन लक्ष्मी के है। अगला प्रश्न है, मैं पाधा बन गया हूँ करो जर्मन के बादशाह का तर्पण, उसने कहा था कहानी में, यह कथन किसका है? यह कथन वजीरा सिंह का है। एक और जिंदगी कहानी का मुख्य प्रतिपाद्य है दाम्पत्य संबंधों का विघटन। अगला प्रश्न है, परिंदे कहानी के अनुसार लतिका की निराश मन स्थिति का कारण है, वह है मेजर गिरीश नेगी की असामयिक मृत्यु। एक सौ उन्नीसवां प्रश्न है शिक्षण विद्या से संबंधित, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को देखा नहीं जा सकता, सिर्फ अनुभव किया जा सकता है। जिस विधि में वह है पर्यवेक्षित निर्देशित अध्ययन विधि। अगला प्रश्न है, न्यूनतम साधनों के माध्यम से सिद्धांत अथवा तथ्यों के स्पष्टीकरण की विधि है प्रदर्शन विधि। वह शिक्षण विधि जिसमें वे अध्यापक शिक्षण करें जो विषयगत योग्यता एवं कौशलों की दृष्टि से एक दूसरे के पूरक हों, तो वह शिक्षण विधि है दल शिक्षण विधि। अगला प्रश्न है, स्वगति, स्वमूल्यांकन, प्रतिपुष्टि आदि से संबंधित विधि है अभिक्रमित अनुदेशन विधि। अगला प्रश्न है, विभिन्न विषयों से विषयों में निहित ज्ञान की एकता को स्पष्ट करने के लिए सहसंबंध आवश्यक है, वह शिक्षण जिस विधि से होगा, तो यह विधि है समवाय शिक्षण विधि। अगला प्रश्न है, व्याकरणिक नियमों को कंठस्थ कराने की अपेक्षा कक्षा कक्ष में भाषाई वातावरण बनाने पर अधिक बल दिया जाता है प्रत्यक्ष विधि में। विकल्प दो इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, श्रुत लेखन अभ्यास विधि का उद्देश्य है, और सही उत्तर है ये सभी छात्रों के श्रवण व लेखन में समन्वय करना, शुद्ध वर्तनी सीखने में सहायता करना और लेखन की गति में वृद्धि करना, ये सभी श्रुत लेखन अभ्यास विधि के उद्देश्य है। अगला प्रश्न है, सूक्ष्म शिक्षण के लिए आवश्यक नहीं है, तो सूक्ष्म शिक्षण के लिए शिक्षण की समयावधि तय नहीं करें, यह आवश्यक नहीं है। अगला प्रश्न है, किसी भी नवीन भाषा को जानने के लिए भाषा मातृभाषा आधार का कार्य करती है, इस हेतु जो विधि सहायक है वह है व्याकरण अनुवाद विधि। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन सा पद इकाई योजना के पदों की सही व्याख्या नहीं करता है, यानी कि विकल्प एक, दो और चार सही व्याख्या करते हैं, जबकि तीसरा विकल्प है आवश्यकता नहीं कि संपूर्ण पाठ्य सामग्री को एक रूप इकाइयों में संगठित किया जाए, यह इकाई योजना के पदों की सही व्याख्या नहीं करता है। तो सही उत्तर तीन है। अगला प्रश्न है, भाषा प्रयोगशाला विधि की उपयोगिता देखी जा सकती है, तो इन सभी में देखी जा सकती है। अन्य छात्रों के अध्ययन को प्रभावित किए बिना स्वगति से सीखना, अभ्यास को अधिक बल देने का अवसर प्राप्त होता है, भाषार्जन के सक्रिय वातावरण निर्माण की अधिक संभावना है। तो ये सभी ये चौथा विकल्प इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, वाक्य रचना व शब्दों के उचित प्रयोग का अभ्यास किया जाता है फ्लैश कार्ड द्वारा।
एक सौ इकतीसवां प्रश्न है, दृश्य दृश्य श्रव्य उपकरणों के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो तीनों तो सही है, लेकिन शिक्षक का स्थान ले लेते हैं, यह विकल्प सही नहीं है। तो तीसरा विकल्प है वह सही उत्तर है इसका। अगला प्रश्न है, कक्षा शिक्षण में उच्चारण में एक रूपता लाने में सहायक होगी, तो वह है भाषा शिक्षण यंत्र विधि, उच्चारण में एक रूपता लाने में सहायक होगी। अगला प्रश्न है, कार्ड पर लिखे शब्दों का चित्रों के साथ मिलान करने का कार्य किया जाता है, वह विधि है साहचर्य विधि। और अगला प्रश्न है, आगमन विधि की विशेषता नहीं है, ध्यान रखना है। तो ये तीनों विशेषताएं आगमन विधि की है। चौथी है, सामान्य से विशेष की ओर छात्रों की वृत्ति दिखाई पड़ती है, यह आगमन विधि की विशेषता नहीं है। एक सौ पैंतीसवां प्रश्न है, मौन वाचन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो मौन वाचन के संबंध में तीसरा विकल्प सभी स्तर की कक्षाओं के लिए उपयोगी है, यह कथन असत्य है। तो तीसरा विकल्प सही उत्तर है। एक सौ छत्तीसवां प्रश्न है, किसी आदर्श लिखावट का जैसा का तैसा अनुकरण करना अनुलेख कहलाता है। किसी विद्यार्थी के उच्चारण दोष होने का कारण इनमें से हो सकता है, वह है शुद्ध उच्चारण का ज्ञान न होना तथा प्रयत्न लाघव, ये दोनों ही कारण है। अगला प्रश्न है, विद्यार्थी की उपलब्धियों व कमियों का निरंतर रिकॉर्ड रखा जाता है, वह है सतत मूल्यांकन द्वारा। अगला प्रश्न है, व्याकरण से संबंधित है, इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? तो अकंठ्य ध्वनि है, यह सही है, आ दीर्घ स्वर है, यह भी सही है, ई मूल स्वर है, यह भी सही है, और ई संयुक्त स्वर है, यह गलत है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है विकल्प चार, ई संयुक्त स्वर है। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में महाप्राण वर्ण है, विकल्प चार स। एक सौ इकतालीसवां प्रश्न है, इनमें से किस वर्ण का उच्चारण स्थान अन्य तीन वर्णों के उच्चारण स्थान से भिन्न है? तो श का उच्चारण स्थान त, थ और स से भिन्न है। एक सौ बयालीसवां प्रश्न है, इनमें से किस विकल्प में सभी शब्द तत्सम है? तो घृत और नवनीत ये तत्सम शब्द है। निम्नांकित में तद्भव शब्द है, तद्भव शब्द है कंगन है, शेष तत्सम शब्द है। एक सौ चवालीसवां प्रश्न है, किस विकल्प में सभी शब्द विदेशी मूल के हैं? तो मकान और दरवाजा ये विदेशी शब्द है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में देशज शब्द है। तो तेंदुआ देशज शब्द है। निम्नांकित शब्दों पर विचार कीजिए, भयावह, सौंदर्य, दर्शनीय, कल्पना। उपयुक्त में संज्ञा शब्द है, तो इसमें ब यानी कि सौंदर्य और द यानी कल्पना, ये दोनों ही संज्ञा शब्द है। अगला प्रश्न है, विशेषण से निर्मित भाववाचक संज्ञा है। तो विशेषण से निर्मित भाववाचक संज्ञा भव्यता है। अगला प्रश्न है, किस वाक्य में मध्यम पुरुष सर्वनाम प्रयुक्त हुआ है? तो विकल्प दूसरा, आप गांव से कब आए, इसमें मध्यम पुरुष सर्वनाम प्रयुक्त हुआ है। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में विशेषण से बनी भाववाचक संज्ञा है। तो भाववाचक संज्ञा जो विशेषण से बनी है वह है नवीनता। और 2018 के हिंदी के पेपर का अंतिम प्रश्न है, इनमें से कौन सा विशेषण शब्द संज्ञा से निर्मित नहीं है? यानी कि तीन तो संज्ञा से निर्मित है और एक शब्द संज्ञा से निर्मित नहीं है, और वह है अधिकाधिक। तीसरा विकल्प सही उत्तर है। यह प्रश्न पत्र Rpsc की Answer key से मिलान करके आपके सम्मुख प्रस्तुत किया गया है। आपको यदि कोई इस किसी प्रश्न में दुविधा हो, शंका हो, तो आप कमेंट में अवश्य बताएं। वीडियो आपको कैसा लगा यह भी कमेंट में बताएं, और आप चैनल पर यदि नए पधारे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। जय हिंद।